तो हेलो एंड वेलकम बैक गाइज एक और नहीं वीडियो में आपका स्वागत हैं अगर आप लोग सोच रहे हैं कि भाई मैं यहां पे सरजरी कैसे कर रहा हूं सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि भाई जैसा कि आप लोग को पता ही होगा एक तो कि मैं सल्म इनके गुटने में गोली लग गई थी तो गुटने में क्या बोलते हैं गुटने की गोली तो हमने दो घंडे पहले लेकिन वो गुटने की गोली लगने से जो इनको दिल में डामेज हुआ है बो उसको अब आम फूर idle हटाने के लिए कि हमें इनका पूरा दिल हटाना पढ़ रहा हैं तो ज्यादा कुछ नहीं बस एक छोटी सी सरजरी है जिसमें हम लोग इनका दिल हटा देंगे एक नए दिल के साथ रिप्लेस कर रहे है है ना और ब्लड लॉस इनका एक सेंड ब्लड लॉस इनका बहुत ज़्यादा हो रहा है अरे इन्जेक्शन यह आला मारना है भाई यह मारो इन्जेक्शन बस ब्लड लॉस रुक चुका है यहां पर दो सेकेंड इसको थोड़ा ऐसे रखो हाँ ताकि यह मेरे हाथ में ना लग जाए भाई सुई अब बै उठ जा आरी या जो भी बोलते हैं इसको बै उठना अबे उड़ गई उड़ गई उड़ गई आदो जैसा कि मैं बोल रहा था कि बाई इमोशनल डामेज घटाने के लिए इनका देल का हमें वो करना पड़ रहे बाई सरजरी करना पड़ रहे जिसमें हम इनका फेफ़डास टमाक इसो फेगास लिवर देल ये सब निकालेंगे और एक नया देल फेट करेंगे शिंदा की बात नहीं है क्योंकि भाई इंस्वरेंस कंपनी नहीं है पूरा समाल रखा है तो हां मेरे को भी पूरा पैसा मिलेगा और इनको भी पूरा पैसा देने का जरुवत नहीं बागी भाई रिपकेज रिकल चुका है बागी उदे बाई अबे निकल ला भाई ये निकल क्यों नहीं रहा निकल गया ये लो भाई से सास लो आप माउट टू माउट दो उसमें हाँ बहुत सहीं सहीं कर रहो भाई ऐसी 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 सास लेते रहो भाई मरना मत वरना मैं मर जाओंगा अभी बस इनका ये लीवर निकलना है मेरे को जो फॉर सम रीजन निकल नहीं रहा है पता नहीं क्या लेगा निकलने का निकल ला भाई काफी जिद्धी है ये निकल निकल तेरी ऐसी तैसी सलेक कैसे नहीं निकलेगा रुख जा कैंची का है इसको कैंची सही काट डालूँगा ये रही बई कैंची इस ओफेगस भी काटी देते हैं बई काट रहों तो कट जा बई कट जा अब eh ये क्या बई तो नदी बहला नद तलाब बन जाएगा बई आपके इस किय एस ओफेगस कट चुका है बर्ट फवारा भी बन रहा है इसलिए भाई सरजरी के पहले गाई स्पान पराग नहीं खाना चाहिए यह देखो बाई ऐसे पूरा लाल लाल हो गया है मेरे कुछ दिख भी नहीं रहे है बाई कटा है कि नहीं कटा है मैं बस रैंडम ली यह कैंशी चलाय जा रहा हूं यहां पर बस होप कर रहा हूं कि इनका देल कट बाई कि शाद से कड़ गया है पर पहले बाई इंजेक्शन लगा देते हैं ब्लड फ्लो मलब ब्लड लॉस हो रहा है इनका ओके आँखो मैं इंजेक्शन लगा दिया एक और बार लगा दो हां कि बस बाई इसको यहां रखो यह अभी भी क्यों निकल रहा है मेरे को बिल्कुल कुछ समझ नहीं आ रहा है निकल क्यों नहीं रहा है इसको न थोड़ा आरी से ट्रिम कर देता हूँ लीवर है वाफिस उख जाएगा जहां तक हम मेरे को बाई पढ़ाया है उसमें यह डॉक्टर इंस्टिटूट में जहां से मैंने किया है हमको तो यहीं बता है कि लीवर वाफिस उख जाता है तो यह लो भाई लीवर निकल गया अभी एक और एक फ्रेश केंची उस करूंगा भाई बाकी का काट ने कले कट जा यह लो भाई फर्स टाइम कड़ गया आहां अभी बस एक एक कर के सारी चीज़े निकाल दो यह लो भाई या आपका दिल भै हाँ अब है मेरी घड़ी कोई बात नहीं तौफे में दे देता हूं इनका दिल हमेशा तिक धक की जगा टिक टिक करेगा इनका दिल बस फिर लोग कंफ्यूज ना हो जाए कि भाई इनके दिल में बॉम तो ना लगा करके बै नया दिल का है भाई इसके अंदर नया दिल होना था यह रहा नया दिल थांक गॉड नीचे नहीं नीचे नहीं गिरना इदर आ हाँ वैस आप दरा दिया यार जा बाई अंदर जा अबे अंदर जा पेटो जा भाई अबे फेट क्यों नहीं हो रहा हो गया लेट्स गो सर्जरी कंप्लीटेड लुक्स फाइन तो मी आम शूर ही विल लिव तो भाई तीन अजार आच्छो मिलीमीटर मिलीलीटर ओ बलड बचा ह है इसके बॉड़ी में मलब की तीन लीटर शायद से पता नहीं सर्जरी टाइम भाई तीन में छे मिनट में पूरा हाट का सर्जरी कर दाला है हमने भाई हमसे अच्छा डॉक्टर कोई है क्या ना है तो भाई सर्जरी तो कंप्लीट हो चुकी है मेरी भी जान बच गई क्यो को इनके बाई लोग मार देते हैं बट कोई नहीं सर्जरी हो चुकी है बाई कंप्लीट वाकि यह यह ली वीडियो बाई इंदम छोटी मलब इतरी रहेगी बाकी मिलता हूं मैं आप लोग से अगली वीडियो में तिल देन गुड़ बाई गाईस मिलते हैं जहां पे बिल ज